निकल पड़े हैं किश्ती में तो किनारे की परवाह किसे है? निकल पड़े हैं किश्ती में तो किनारे की परवाह किसे है? जी भरकर गिराने वालों से सहारे की परवाह किसे है? ये तो मेरा जुनून है जो मुझे जीना सिखा दिया। ये तो मेरा जुनून है जो मुझे जीना सिखा दिया। हौसला तोड़ने वालों से बनाने की परवाह किसे है? नमस्कार, मैं doctor R P Sonkar, assistant professor, मनोविज्ञान विभाग, वसंत कन्या महाविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। एक बार फिर आप सभी सम्मानित अभिभावकों एवं प्रिय विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। प्रिय विद्यार्थियों, आज जिस मुद्दे पर हम लोग बात करेंगे वह यह है कि पीएचडी इंटरव्यू में क्या-क्या पूछा जाता है या आप पीएचडी इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। सबसे पहले इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों पर एक नज़र डाल लेते हैं। इस समय अलग-अलग सेंट्रल और स्टेट यूनिवर्सिटी में पीएचडी इंटरव्यू की प्रक्रिया चल रही है। इसमें सारी जो, जो जो एक्टिविटीज़ है वह डिपार्टमेंटल या फैकल्टी के लेवल पर तय किया जाता है। पीएचडी की सीटें सभी यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट लेवल पर निर्धारित की जाती हैं। किसी डिपार्टमेंट की सीट कम हो सकती है तो किसी डिपार्टमेंट की सीट ज़्यादा भी हो सकती है। पीएचडी में एडमिशन दो तरीके से किया जाता है। एक जो फॉर्म होता है जिसे आप अप्लाई करते हैं वह रेट के थ्रू होता है, जिसको रिसर्च इंट्रेंस टेस्ट बोला जाता है, जो पहले क्रेट हुआ करता था, ठीक है। और दूसरा होता है नेट एग्जम्प्टेड, जिसमें वही बच्चा इसको फॉर्म भर सकता है, वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है जो नेट या जेआरएफ होता है। अगर आप रेट के थ्रू फॉर्म भरते हैं तो आपको एक जो एग्ज़ाम होता है उसको पास करना पड़ता है और उसके बाद फिर इंटरव्यू भी फेस करना पड़ता है। इसके साथ ही साथ यदि आप नेट एग्जम्प्टेड में फॉर्म भरते हैं तो आपको उस एग्ज़ाम से होकर के गुजरना गुजरना नहीं पड़ता है, सिर्फ आपको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है, ठीक है। रेट और नेट एग्जम्प्टेड की सीटें अलग-अलग होती हैं और दोनों को जोड़ करके उस डिपार्टमेंट की टोटल सीटें निर्धारित की जाती हैं। इससे संबंधित आप यदि विशेष चीज़ें जानना चाहते हैं तो आप मेरे पिछले वीडियो पीएचडी के बारे में इससे बेहतर कोई बता ही नहीं सकता, पार्ट वन और पार्ट टू सुन सकते हैं, इससे आपको बहुत जानकारी मिल सकती है। आज के वीडियो में मैं विशेष तौर से इंटरव्यू में किन-किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए एवं इंटरव्यू की तैयारी आपको कैसे करना है, इस पर विशेष रूप से बात करूंगा। पीएचडी में एडमिशन पाने के लिए एकेडमिक जो रिकॉर्ड होता है वो बहुत महत्वपूर्ण रोल इसका होता है और यदि आप पीएचडी में एकेडमिक रिकॉर्ड के आधार पर 60 पॉइंट्स पाते हैं, यह पॉइंट्स आप में पीएचडी के लिए एक निश्चित फार्मूला होता है, जैसे आप BHU में भी देख सकते हैं और अलग-अलग यूनिवर्सिटी में भी होता है। उस फार्मूला के आधार पर यदि आपका एकेडमिक रिकॉर्ड 60 पॉइंट्स के लायक है या 60 के लगभग है या उससे नीचे है, तो इस कंडीशन में आपके एडमिशन होने की संभावना 9 के बराबर होती है। जबकि 60 परसेंट से लेकर के 70 परसेंट के बीच में अगर आपका यह पॉइंट आता है, एकेडमिक जो रिकॉर्ड है वह आता है, तो एडमिशन होने की संभावना 25 परसेंट है। यदि 70 टू 80 अगर आपका एकेडमिक रिकॉर्ड है तो उस कंडीशन में 50 परसेंट संभावना होती है आपके इनरोलमेंट की। अगर 80 टू 85 है तो यह बढ़कर के 75 परसेंट हो सकता है, और यदि आपका 85 से लेकर के 90 के बीच में एकेडमिक रिकॉर्ड आता है या 80 प्लस में आता है तो उस कंडीशन में आपके पीएचडी में इनरोल होने की संभावना बढ़कर 95 के आसपास हो सकता है। ये चीज़ें मैं जो पिछले कुछ दिनों से इनरोलमेंट हो रहा है उसके आधार पर और अपने अनुभव के आधार पर मैं आपसे साझा कर रहा हूँ। आजकल चाहे जिस भी बोर्ड के बच्चे हों उनका परसेंटेज बहुत ज़्यादा, यानी आप औसतन मान के चलिए कि 80 परसेंट के आसपास सभी का आ जाता है। 2010 से पहले 60 परसेंट का बहुत महत्व हुआ करता था, परंतु आज के समय में 80 परसेंट मार्क्स लाना एक सामान्य सी बात हो गई है, जिसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा या जिन जिनसे आपको कंपटीशन देना, ठीक है। एक सीट पर लगभग 25 से 30 गुना लोग बच्चे जो होते हैं वो अप्लाई करते हैं। इसको आप दूसरे तरीके से समझिए कि एक सीट पर पीएचडी में 25 से 30 बच्चे होते हैं, जिनमें से किसी एक ही का सिलेक्शन होता है, ठीक है। देश के कोने-कोने से, यानी भारत के विभिन्न राज्यों से, विभिन्न विश्वविद्यालयों से बच्चे पीएचडी के लिए अप्लाई करते हैं। कुछ में यह प्रक्रिया जो है, कुछ विश्वविद्यालयों में यह पीएचडी की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और कुछ विश्वविद्यालयों में बहुत जल्दी ही यह शुरू होने वाली है। इसकी जानकारी यदि अब मैं BHU की बात करूँ तो BHU में भी कुछ डिपार्टमेंट में पीएचडी की जो पीएचडी इंटरव्यू की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और कुछ में शुरू होने वाली है। इसकी विस्तृत जानकारी आप BHU के official website B H U online dot A C dot in पर जाकर आप प्राप्त कर सकते हैं, या इसके अलावा आप अपने स्टूडेंट पोर्टल या मेल आईडी के थ्रू भी आप इस सूचना को प्राप्त कर सकते हैं।
इसलिए आपको अपना स्टूडेंट पोर्टल, यदि आपने अप्लाई किया है पीएचडी के लिए, तो आपको अपना पोर्टल या मेल आईडी समय-समय पर निश्चित रूप से इसको चेक करते रहना चाहिए। अपना प्रपोज़ल, आप पीएचडी के लिए अपना प्रपोज़ल आप हिंदी या इंग्लिश किसी भी भाषा में तैयार कर सकते हैं। यदि आपका एकेडमिक रिकॉर्ड 80 या उससे अधिक है तो आपके सिलेक्शन होने की संभावना एक तरह से बनी रहती है। Academic record plus interview performance के आधार पर आपका चयन निर्धारित किया जाता है। यदि आप पहले से एमफिल किए हैं तो आप उससे मिलता जुलता ही कोई टॉपिक या एरिया चुनें तो यह आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। यदि आप दूसरा एरिया चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन इससे भी संबंधित आपसे प्रश्न किए जा सकते हैं। अब हम लोग जल्दी से बात करते हैं कि पीएचडी इंटरव्यू की तैयारी आप कैसे करें। देखिए, आप पीएचडी इंटरव्यू के लिए जो अपना प्रपोज़ल है उसको बिल्कुल सोच समझकर आप बनाएं, उस पर ध्यान दें, आप जल्दीबाजी न करें। बहुत ही सोच और समझ करके आप अपना एरिया और अपना टॉपिक डिसाइड करें। इससे न सिर्फ आपसे प्रश्न पूछा जाता है, बल्कि आगे आप इसी टॉपिक पर रिसर्च करेंगे, इसी के आधार पर आप बाद में जॉब के लिए भी आपकी पॉसिबिलिटी बनी रहती है, अप्लाई करते हैं, प्रमोशन में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन से पूछे जाते हैं और कई अन्य जगहों पर भी यदि आप अप्लाई करते हैं तो आपके इसी पीएचडी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन किया जाता है। इसके साथ ही साथ इसी पर आप अगर बाद में अगर आप हायर एजुकेशन में आते हैं तो इसी पर आप रिसर्च करा सकते हैं और साथ ही साथ आपके स्पेशलाइजेशन के आधार पर भी आपको विशेष अपॉर्चुनिटी मिलती है। इसलिए अपने प्रपोजल और रिसर्च एरिया एंड टॉपिक को बहुत ही सोच समझ करके डिसाइड करना चाहिए, जल्दीबाजी नहीं करना चाहिए। एक बार यदि आपने गलत एरिया और गलत टॉपिक जिसमें इंटरेस्ट नहीं है उसको सेलेक्ट कर लिया तो जीवन भर आपको पछतावा होगा और आप यह बार-बार सोचेंगे कि मैंने यह एरिया या यह टॉपिक क्यों लिया, अगर मैं दूसरे एरिया में दूसरा टॉपिक लेके रिसर्च करता तो मुझे बहुत अच्छा लगता। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। प्रपोज़ल को न सिर्फ बनाइए बल्कि उसके एक-एक शब्द को गहराई से आप समझने की कोशिश करिए। यह मानिए कि इसका आपसे अच्छा कोई और व्याख्या नहीं कर सकता। सामने वाले को आपसे ज़्यादा जानकारी हो सकती है, परंतु आपके प्रपोजल के बारे में आपसे बेहतर कोई बता ही नहीं सकता। आप इस तरह से अपनी बात को कम समय में स्पष्ट रूप से रखिए कि एक्सपर्ट्स के दिमाग में आपके रिसर्च वर्क की एक साफ साफ फ्रेमिंग हो जाए, एक इमेज बन जाए। एक एक बात ठोस तरीके से, तार्किक तरीके से एवं प्रभावशाली तरीके से आप प्रस्तुत करिए। अपने प्रपोजल को आप हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस के साथ प्रस्तुत करिए, यह मानते हुए कि इससे बेहतर कोई समझा नहीं सकता, क्योंकि मैंने समझ करके इसको लिखा है। एक्सपर्ट्स के लाख कोशिश करने के बावजूद आप अपने इस कॉन्फिडेंस, अपने कॉन्फिडेंस जोन से आप बाहर मत निकलिए। इससे संबंधित कान जो जो लिटरेचर है, आप उसको विस्तृत तरीके से पढ़िए, समझिए और लिटरेचर को बिल्कुल खंगाल डालिए। एक एक चीज़ों को पर नज़र डालिए और एक एक चीज़ों की आप जानकारी रखिए, क्योंकि इससे रिलेटेड जो इम्पॉर्टेंट स्टडी है वो भी आपसे पूछा जा सकता है, जो आपको पता होना चाहिए। अपने काम को तार्किकता के साथ साथ एक नएपन के आधार पर मोर इन्फॉर्मेटिव बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको तैयार करिए। एक्सपर्ट्स आपसे जानबूझकर कुछ ऐसे प्रश्न पूछते हैं जो कठिन होते हैं, इसमें घबराने की बात नहीं होती है। आप भी यदि एक्सपर्ट होते तो ऐसा ही करते। ईमानदारी से पढ़ करके जाइए, आने वाले सभी प्रश्नों को आत्मविश्वास के साथ बताइए। उत्तर न आने पर आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ साफ-साफ मना कर दीजिए, इस पर भी आपको मार्क्स मिलते हैं। प्रश्न को इधर उधर न घुमाएँ, क्योंकि एक्सपर्ट्स बहुत घूम कर आते हैं, उन्हें एग्जैक्ट आंसर पाने की उम्मीद होती है। ठीक है, प्रपोजल पर आप बार-बार प्रैक्टिस करिए। प्रपोजल को 10 से 15 मिनट में पूरा समझाने के लिए आप अभ्यास करिए। इससे आपकी समझ एवं कॉन्फिडेंस विकसित होता है। जितना पूछा जाता है उतना ही आप बताइए। ठीक है, कभी-कभी बिल्कुल आसान प्रश्न आपकी इसी क्षमता को जानने के लिए पूछा जाता है। उस चीज़ का नाम आप बिल्कुल मत लीजिए जिसमें आपको जानकारी नहीं है। एक्सपर्ट उसे पकड़कर उसे आधार बना सकता है या उससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछ सकता है। अपने सबसे जो बड़ी पहचान है, सबसे बड़ी जो काबिलियत है, जो पकड़ है, आप हमेशा उसको पकड़ कर के रखिए, उसका जिक्र आप बार-बार करिए। कम शब्दों में आप जवाब देने का अभ्यास करिए। ठीक है, कुछ प्रश्न आपसे जानबूझकर ऐसे ही पूछे जाएँगे जिनका उत्तर आप नहीं दे पाएंगे। यह आपके साथ ही नहीं, सबके साथ होता है। एक्सपर्ट को एक्सपर्ट को आप उधर ले जाइए जिस पर आपकी अच्छी पकड़ हो। उसके भटकाने के बावजूद भी, इधर उधर के प्रश्न पूछने के बावजूद भी आप उधर मत जाइए जो आपकी कमजोरी हो। कमजोरी वाले प्रश्नों को आप साफ साफ मना कर दीजिए। यह मानिए कि आपके काम को आपसे बेहतर कोई नहीं बता सकता, इसलिए आप अपने काम को ही फोकस करिए। न आने पर आपको साफ साफ मना करना ज़्यादा आपके लिए बेहतर होता है, ठीक है। सिलेक्शन मेरा ही होगा, लेकिन मुझे अपने आप को पहले साबित करना होगा, ऐसा आप हमेशा सोच के रखिए। लंबा इंटरव्यू यदि आपका चल रहा है तो आप परेशान बिल्कुल मत होइए, यह आपके सिलेक्शन होने का सबसे मजबूत संकेत होता है। बिना अपने आप को साबित किए कोई भी आपको अवसर प्रदान नहीं करता। अपने रिसर्च का पूरा मैप एकदम क्लियर कट आप तैयार रखिए, ठीक है। आप अपनी बात को सामने वाले को समझाने की कला को विकसित करिए। यह सिर्फ और सिर्फ अभ्यास से ही होता है। कोई यदि आप विवादास्पद या विशेष चीज़ आप कोड कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आप इसका रेफरेंस ज़रूर याद रखिए। अब जल्दी से हम लोग बात करते हैं कि पीएचडी इंटरव्यू में क्या-क्या पूछा जाता है। सभी यूनिवर्सिटी में एवरेज रूल्स की यदि मैं बात करूं तो कुछ जगहों पर प्रपोजल घर से आपको बना के ले जाना होता है, तो कुछ ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जो आपको तुरंत प्रपोजल बनाने के लिए देते हैं, या कुछ जगह पर प्रपोजल बनाने के स्थान पर सिर्फ आपसे प्रश्न पूछा जाता है। यानी आपको प्रपोजल न तो बना के लेके जाना होता है, न ही वहाँ बनाने की ज़रूरत होती है। परंतु प्रपोजल प्लस इंटरव्यू, ठीक है, कुछ जगहों पर जो प्रपोजल और इंटरव्यू दोनों को मिला करके लगभग 50 नंबर का हो सकता है, जिसमें प्रपोजल 20 मार्क्स और इंटरव्यू 30 मार्क्स ऐसा हो सकता है। जबकि कुछ जगहों पर प्रपोजल के स्थान पर सिर्फ इंटरव्यू ही 20 या 30 नंबर के लिए जा सकते हैं। कुल मिला जुला कर प्रपोजल एवं इंटरव्यू के नंबर भले अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग हो, लेकिन मुख्य निष्कर्ष यही निकलता है कि आपसे PhD interview में प्रपोजल के बारे में अवश्य पूछा जाता है, जिसकी अच्छी खासी जानकारी आपको होना चाहिए, ठीक है, जिस पर आधारित आपसे प्रश्न एक्सपर्ट्स के द्वारा किए जाते हैं। एक कैंडिडेट का औसतन 10 से 15 मिनट का इंटरव्यू होता है, परंतु यह इंटरव्यू कैंडिडेट के बताने के ऊपर भी निर्भर करता है। अपना प्रपोजल आप अपनी सुविधानुसार किसी भी एरिया में किसी भी टॉपिक्स पर बना सकते हैं। प्रपोजल में जिन जिन बातों का आप जिक्र करते हैं उनमें मुख्य रूप से टाइटल क्या है, यानी आपके रिसर्च का टॉपिक क्या है, यानी उसमें वेरिएबल्स की आप बात करते हैं। जब जब भी आप टॉपिक बनाइए, यानी जिन जिन वेरिएबल्स को आप अपने टॉपिक में रखें, उन वेरिएबल्स के बारे में आप बहुत अच्छे तरीके से समझ करके जाइए, तैयारी करके जाइए। उसका ऑपरेशनल डेफिनेशन आपको बिल्कुल समझ में आना चाहिए, यानी आप उसका मतलब क्या समझते हैं, आपके लिए वह चीज़ विशेष किस तरीके से है, आप उसका ऑपरेशनल डेफिनेशन निश्चित रूप से समझ के जाइए। रिलेटेड अगर कोई थ्योरीज है तो आप उसको ज़रूर जानते रहिए। उससे रिलेटेड कोई स्टडी है या महत्वपूर्ण कोई सिद्धांत है तो आप उसको भी जानिए। रिलेटेड जो एक्सपर्ट्स हैं, जो विद्वान हैं, जो काम किए हैं, उनका नाम आपको याद होना चाहिए। और साथ ही साथ जितने भी वेरिएबल्स आपने लिए हैं उन सारे के बीच में रिलेशनशिप के भी बारे में पूछा जा सकता है, जो आपको जानना चाहिए। इसके बाद जो आप प्रपोजल बनाते हैं उसमें रिव्यू ऑफ लिटरेचर की बात करते हैं। रिव्यू ऑफ लिटरेचर के थ्रू, यानी जो भी आपने टॉपिक सेलेक्ट किया है उसका आधार क्या है, क्यों आपने यह टॉपिक सेलेक्ट किया है, इसकी सारी जो जानकारी होती है वो आप रिव्यू ऑफ लिटरेचर के थ्रू बहुत अच्छे तरीके से समझा सकते हैं और ख़ुद समझ सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर कुछ महत्वपूर्ण जर्नल्स हैं तो वो भी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। आप जो भी प्रपोजल बनाते हैं उससे रिलेटेड जो रेशनल्स हैं और जो इम्प्लीकेशंस हैं वो बहुत ही क्लियर कट आपको समझ में आना चाहिए, बहुत अच्छे से आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि किसी भी रिसर्च करने के पीछे एक मुख्य तर्क होता है, एक वजह होता है, एक कारण होता है, ठीक है, और उसका समाज के लिए कुछ न कुछ उपयोग होता है। तो इस ये महत्वपूर्ण रिसर्च का पार्ट होता है जो आपके रिसर्च करने की चीज़ों को साबित करता है, ठीक है, जो इसके महत्व को दर्शाता है। साथ ही साथ आपने जो ऑब्जेक्टिव्स बनाए हैं आप उसकी समझ रखिए, जो हाइपोथेसिस बनाया है आपने उसके बारे में आप जानिए, और मेथोडोलॉजी को आप बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लियर कट समझने की कोशिश करिए। जैसे आपसे ये पूछा जा सकता है कि आप सैंपलिंग कैसे करेंगे, ठीक है, या आप जो स्केल्स यूज करेंगे वो कैसा होगा। स्केल्स की बात आएगी तो आपसे रिलायबिलिटी और वैलिडिटी की भी बात की जा सकती है। प्रोसीजर आप क्या अपनाएंगे अपने रिसर्च में, और साथ ही साथ अगर आप डेटा एनालिसिस करते हैं या स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं तो आप इसमें क्या लगाएंगे। तो कोई भी रिसर्च होगा उसमें यदि आप टी लगा सकते हैं या एनोवा लगाएंगे या कोरिलेशन लगाएंगे या एडवांस स्टैटिस्टिकल टेक्निक का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो जो भी आपने सोचा है अपने रिसर्च में यूज करने के लिए उसके बारे में आपको क्लियर कट मालूम होना चाहिए। कभी-कभी आपसे रिसर्च डिज़ाइन से रिलेटेड भी क्वेश्चन कर दिए जाते हैं, और जो आप रेफरेंसिंग की बात करते हैं, कभी-कभी रेफरेंसिंग के जो एपीए स्टाइल वगैरह होता है उसके बारे में भी आपसे कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट से भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। यदि आपने पहले से एमफिल किया है तो उसके बारे में बहुत ही डिटेल आपसे पूछा जा सकता है, यानी आपको उसकी भी तैयारी आपको पहले से करके अच्छे तरीके से करके जाना बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर से जो आपने एमफिल किया है उसका रेशनल क्या था करने का, मेजर फाइंडिंग्स आपने क्या पाया है और इसका इम्प्लीकेशंस क्या है, इसको आप निश्चित रूप से आपको तैयार करके जाना चाहिए। आगे अगर हम कुछ और चीज़ों की बात करें तो पीजी में अगर आपने डिजर्टेशन किया है तो इससे संबंधित भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। यदि आपने पीजी में डिजर्टेशन नहीं किया है और आप अब रिसर्च करना चाहते हैं तो इस पर भी क्वेश्चन हो सकता है कि जब आपको आगे चल के रिसर्च करना था तो आपने पीजी में डिजर्टेशन क्यों नहीं ऑप्ट किया, इसका भी आंसर आपको ढूंढ कर रखना चाहिए। इस इंटरव्यू में कम से कम अगर मान लीजिए कि थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि 20 मार्क्स का अगर इंटरव्यू हो रहा है तो इस इंटरव्यू में 30 से 40 परसेंट मार्क्स लगभग हर कैंडिडेट को मिल जाते हैं, लेकिन हाईएस्ट मार्क्स जो दिया जाता है उनको 70 टू 80 परसेंट दिया जाता है। यानी अगर 20 नंबर का इंटरव्यू हो रहा है तो 6-7 नंबर लगभग सभी कैंडिडेट को जो थोड़ा बहुत भी बता लेते हैं उनको मिल जाता है, जबकि 70 से 80 परसेंट यानी 14 से 15 नंबर उन्हीं को दिया जाता है जो बहुत अच्छे तरीके से शुरू से अंत तक पूरे आत्मविश्वास के साथ तार्किक तरीके से सभी प्रश्नों का जवाब देते हैं। यानी आपको highest 70 to 80 percent marks तभी मिलता है जब आप अपने इंटरव्यू से यह साबित कर देते हैं कि आप किसी भी टॉपिक पर सबसे अलग तरीके से सोचते हैं और समझ रखते हैं। आपकी सोच और क्रिएटिविटी बहुत ही महत्वपूर्ण और अप्रिसिएबल है, ठीक है। सभी एक्सपर्ट्स आपको हाईएस्ट नंबर देने के लिए मजबूर हो जाए या सहमति हो जाए, आपको इस रूप में अपने आप को प्रस्तुत करना है। उन्हें ऐसा महसूस हो कि वास्तव में हम लोग आप जैसे ही रिसर्चर की तलाश कर रहे हैं, इसे रिसर्च का मौका अवश्य मिलना चाहिए। इस बात को लेकर के सभी आपके बारे में एक जैसा सोचें। इसकी आपके टॉपिक में जान है, यह बहुत रिलेवेंट है, महत्वपूर्ण है। इससे कुछ विशेष तरह के रिजल्ट आने की संभावना है। इस तरह की जो सोच है आप सामने वाले के लिए पैदा करें, ठीक है। सोचने पर ऐसा आप मजबूर करें। जो भी विभाग एवं जो समाज है, जो भी विभाग एवं सोसाइटी के लिए आप एक आदर्श रिसर्च की तरह से अपने रिसर्च को आप एक तरह से पेश करिए। यानी आपका रिसर्च ऐसा होना चाहिए जो आपके डिपार्टमेंट के लिए और आपके सोसाइटी के लिए बहुत यूजफुल हो, उनके लिए कल्याणकारी हो। इस तरह का आप कोई काम करिए या ऐसा प्रपोजल आप बना के जाइए या इस तरह का आप रिसर्च प्लान कर सकते हैं। इस रिसर्च से रोकना, यानी आपके बारे में सभी रिसर्चर के बारे में इस तरह की सोच पैदा हो कि आपको रिसर्च करने से रोकना या रिसर्च करने का मौका न देना, यह आपके डिपार्टमेंट और यह इस यूनिवर्सिटी का दुर्भाग्य होगा यदि हम आपको रिसर्च करने का मौका नहीं देते। तो ये चीज़ें एक्सपर्ट्स के अंदर कैसे आएंगी? जब आप अपने आप को बेहतर तरीके से सारे कैंडिडेट्स से अलग तरीके से अपने आप को आप प्रेजेंट करेंगे, तब यह चीज़ें संभव है। ऐसे रिसर्च जो रिसर्चर हैं वो बार-बार इंटरव्यू में नहीं आते हैं या ऐसे कैंडिडेट नहीं मिलते हैं। इस तरह की सोच आपको सामने वाले के अंदर विकसित करना है। टॉपिक जो आप बनाते हैं वो बहुत ही रिलेवेंट हो और समाज की या सोसाइटी के ज़रूरत के हिसाब से हो, न कि वो आपके सुविधा के हिसाब से हो। आप PhD ही, आप PhD ही क्यों करना चाहते हैं, इसके बारे में भी आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है, या आप इसी यूनिवर्सिटी से ही PhD करना चाहते हैं, इस ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। शुरू शुरू में कुछ घबराहट आपको होगी, यह सबके साथ होता है। धीरे धीरे आपका जो आत्मविश्वास है, आपकी जो सकारात्मकता है, यह आपके इस घबराहट को कम करती है, ठीक है। सभी प्रश्नों का जवाब कोई नहीं दे पाता है, इसे लेकर के आप परेशान मत होइए।
जो दिया है उसको बिल्कुल परफेक्ट तरीके से दीजिए, ठीक है। जो आपको मालूम है उसको आप बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बताइए। कभी-कभी कई प्रश्नों के जवाब न देने के बावजूद कुछ प्रश्न के सटीक एवं बेहतर जवाब देने के कारण भी सिलेक्शन होते मैंने कई बच्चों को देखा है। अब हम लोग जल्दी से बात करते हैं कि इंटरव्यू में जाने से पहले आपको क्या सोचना चाहिए। इंटरव्यू में जाने से पहले आपको घबराना बिल्कुल नहीं चाहिए। आपको पूरे आत्मविश्वास के साथ जवाब देने के लिए तैयार रहना चाहिए। न जाने कितने दिनों के बाद, न जाने कितने दिनों के बाद आपको साबित करने का यह सुअवसर प्राप्त हुआ है। अगली बार ऐसा मौका आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा ये कोई नहीं जानता। मेरा सिलेक्शन हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो मैं पढ़ा हूँ आज उसे बेहतर तरीके से प्रेजेंट करने से मुझे कोई रोक नहीं सकता। मुझे अपने ख्वाब को पूरा करने का अवसर अभी थोड़ी ही देर बाद मिलने वाला है। कई दिनों से मुझे इसी पल का इंतज़ार था। सभी एक्सपर्ट्स बहुत अच्छे होंगे, सिर्फ अच्छे बच्चों का ही सिलेक्शन किया जाएगा, ऐसा मुझे दृढ़ विश्वास है। मुझे सिर्फ पूरी ईमानदारी एवं आत्मविश्वास के साथ अपना इंटरव्यू देना है। सभी एक्सपर्ट्स मेरा सिलेक्शन अवश्य करना चाहेंगे। मैंने अपने रिसर्च के लिए बहुत मेहनत की है। मुझे दृढ़ विश्वास है कि वो जो कुछ भी पूछेंगे मैं बहुत अच्छे से उसको बताऊंगा। मैं ऐसा बताऊंगा कि सब मेरे बारे में अच्छा ही सोचेंगे। इतना पढ़कर जाऊंगा कि मैं अपनी बारी की बेसब्री से इंतज़ार करूंगा। या आप इतना पढ़ के जाइए कि आपको अपनी बारी आने की बेसब्री से इंतज़ार हो। सिर्फ अपने ख्वाब या लक्ष्य के बारे में आप सोचिए। अब जल्दी से हम लोग बात करते हैं कि इंटरव्यू देने के बाद आपको क्या सोचना चाहिए। किसी भी प्रश्न का जवाब देने के लिए सौ प्रतिशत यानी हंड्रेड परसेंट किया गया कोशिश ही आपकी जीत होती है। सिलेक्शन तो एक परिणाम है जो कई में से किसी एक का होता है, ठीक है। मैंने बहुत ज़बरदस्त इंटरव्यू दिया है। सिलेक्शन होना या न होना कई कारकों पर निर्भर करता है। आपको इस तरीके से अपनी सोच को विकसित करना चाहिए। सभी से अपने ज़बरदस्त इंटरव्यू के बारे में आप बताइए, न कि किसी के बुराई के बारे में। सामने वाले के निर्णय का आप सम्मान करिए। ईश्वर कभी भी आपके साथ बुरा नहीं होने देगा, उसे आपकी बहुत फिक्र है।
उसने आपके लिए बहुत अच्छा सोच कर रखा है, ठीक है। आप के लिए जो भी सबसे बेहतर है वह ऊपर वाले ने सोच के रखा है। बस उसकी यह मजबूरी है कि वो आपको पहले से नहीं बता सकता, क्योंकि ऐसा करने से लोग मेहनत करना छोड़ देंगे। आप आज किसी चीज़ के लिए, अगर आप किसी चीज़ के लिए निराश हो जाते हैं तो ऊपर वाला मजबूरी में हार कर छोटी मोटी चीज़ें आपको दे देता है, क्योंकि वह तुम्हें निराश नहीं देखना चाहता, लेकिन तुम्हें अच्छा न दे पाने का उसे हमेशा अफसोस होता है। अब प्रश्न ये उठता उठ, अब प्रश्न यह उठता है कि आप अपने आप को कहाँ देखना चाहते हो, यानी अब ये तुम्हारे ऊपर है कि आप परिस्थितियों का डटकर मुकाबला करते हो या हार मान लेते हो। आप सभी को आपके उज्जवल भविष्य की बहुत बहुत शुभकामनाएं।